गर्ग संहिता के द्वारका खंड में दूसरे अध्याय में मथुरा पर जरासंध और कालयवन का आक्रमण, भगवान जी का युद्ध छोड़कर एक गुफा में जाना, वहाँ गए हुए कालयवन को मुचुकुंद के दृष्टिपात से दग्ध कराना, मुचुकुंद को वर देकर भद्र का आश्रम की ओर भेजना और स्वयं मलेच्छ सेना का संहार करके जरासंध के सामने से भागकर श्री कृष्ण बलराम का प्रवर्शन गिरी होते हुए द्वारका पहुँचना और जरासंध का उस पर्वत को जलाकर मगध को लौट आना। नारद जी कहते हैं, राजन, जरासंध पुनः उतनी ही अक्षौणी सेना लेकर शीघ्र यादवों के साथ युद्ध करने के लिए फिर आ गया। किंतु श्री कृष्ण से वह फिर पराजित हो गया। श्री कृष्ण के प्रभाव से समस्त यादव अभ्युदय को प्राप्त हुए। उन्हें धनुष और हाथी आदि के बल से सदा शत्रु को लूटने का साहस हो गया। जब साहस प्राप्त हो गया, तब बालक और पनिहारी ने बिना युद्ध के ही शत्रुओं की संपत्ति का अपहरण करने लगी। शत्रुओं के द्रव्य का अपहरण का अवसर देखते हुए मथुरा के वस्त्र क्रेता समस्त नागरिक बड़े हर्ष को प्राप्त हुए। इस प्रकार सत्रह बार अपनी सेना का संहार कराकर जरासंध परास्त हो गया। तदंतर अठारहवीं बार भी उसने संग्राम में आने का विचार किया। इसी समय मेरी प्रेरणा से महाबली कालयवन ने एक करोड़ मलेच्छों की सेना को साथ लेकर क्रोधपूर्वक मथुरा पर घेरा डाल दिया। मलेच्छों की सेना देखकर अपने नगर को भय विहल जान दोनों ओर से आने वाले भय का विचार करके श्री कृष्ण बलराम के साथ चिंतित हो गई। अपने सजातीय बंधुओं की रक्षा के लिए माधव ने भयंकर गर्जना करने वाले समुद्र के भीतर एक ही रात में द्वारका दुर्ग का निर्माण कराया, जहाँ विश्वकर्मा ने आठों दिक्पालों की सिद्धियाँ निर्मित की तथा मोक्ष की इच्छा रखने वाले साधकों को जहाँ वैकुंठ की सारी संपत्ति का दर्शन होता है। श्री हरि योग शक्ति से समस्त आत्मीय जनों को द्वारका दुर्ग में पहुंचाकर बलराम जी की आज्ञा ले मथुरा नगर में बिना अस्त्र शस्त्र के ही आगे। मैंने जो पहचान बताई थी उसके अनुसार उस दुष्ट कालयवन ने श्री हरि को पहचान लिया और उन्हें बिना अस्त्र शस्त्र के देखकर स्वयं भी अयुद्ध त्याग कर उनसे युद्ध करने के लिए पैदल आ गया। वे युद्ध से विमुख होकर भागने लगे, जो योगियों के लिए भी दुर्लभ है। उन्हें श्री हरि को पकड़ने के लिए वे अपने सैनिकों के देखते देखते उनका पीछा करने लगा। माधव अपने शीर को एक ही हाथ आगे दिखाते हुए भागते भागते चले गए और शीघ्र ही श्यामाचल की कंदरा में घुस गए।
मंधाता के बड़े पुत्र मुचुकंद उस गुहा में शयन कर रहे थे। उन्होंने पूर्व काल में असुरों से देवताओं की रक्षा की थी। उस समय देवसेना की रक्षा में तत्पर रहने के कारण वह दिन रात सो नहीं पा रहे थे। कार्य सिद्ध हो जाने पर सब देवताओं ने प्रसन्न होकर उन नृप श्रेष्ठ से कहा, राजन, तुम्हारे मन में जो कुछ हो उसको वरदान के रूप में मांग लो। तब राजेंद्र मुचुकंद ने देवताओं को प्रणाम करके उनसे कहा, मैं अच्छी तरह सोना चाहता हूँ। सोकर उठने पर मुझे साक्षात श्री हरि का दर्शन हो। जो हाथ चेतन पुरुष बीच में मुझे जगा दे, वह मेरी दृष्टि पड़ते ही तत्काल भस्म हो जाए। देवताओं ने तथास्तु कहकर उन्हें उसका अभिलक्षित वर दे दिया। तब राजा मुचुकुंद ने पूर्व काल के सतयुग में शयन किया। भगवान जी के पीछे पीछे काल यवन ने भी उस गुफा में प्रवेश किया और मुचुकंद को पीतांबर ओढ़कर सोया हुआ श्री कृष्ण ही समझकर क्रोध से भरे हुए उस महादुष्ट यमन ने तुरंत ही उनके ऊपर लात से प्रहार कर दिया। मुचुकुंद सहसा उठ बैठे। उन्होंने धीरे धीरे आँखें खोलकर चारों ओर दृष्टिपात किया। उस समय कालयवन उन्हें पास ही खड़ा दिखाई दिया। रोष से भरे हुए नरेश की दृष्टि पड़ते ही काल यवन अपने ही देह से उत्पन्न आग की ज्वाला से उसी क्षण जलकर भस्म हो गया। यमन के भस्मीभूत हो जाने पर साक्षात परिपूर्णतम भगवान ने बुद्धिमान मुचुकुंद को अपने स्वरूप का दर्शन कराया। करोड़ों सूर्यों के समान जाजल्यमान ज्योतिर्मंडल में भगवान खड़े थे। उनके मस्तक पर किरीट, कानों में कुंडल, बाहों में अंगद और पैरों में नूपुर उद्दीप्त हो रहे थे। उनके वक्षस्थल में श्रीवत्स का चिन्ह शोभित था। वे चार भुजाओं से संपन्न थे। उनके नेत्र पर फुल कमल के समान विशाल थे। उनकी ग्रीवा में वनमाला लटक रही थी। वे अपने लावण्य से करोड़ों कामदेवों को लज्जित कर रहे थे। उनकी कांति काले मेघ के समान श्याम थी। उन्हें देखकर राजा हर्ष से उल्लसित होकर उठकर खड़े हो गए और हाथ जोड़कर उन्हें परिपूर्णतम भगवान जानकर भक्ति भाव से उन्हें प्रणाम किया। मुचुकुंद ने कहा, जो वसुदेव पुत्र और देवकी नंदन होते हुए भी श्री नंद गोप के कुमार हैं, उन सच्चिदानंद स्वरूप गोविंद को बारंबार नमस्कार है। जिनके नाभि से ब्रह्मांड कमल की उत्पत्ति हुई है, जो कमल की माला से अलंकृत हैं, जिनके नेत्र पर फुल कमल दल के समान विशाल हैं, तथा चरण भी अपनी शोभा से कमलों को तिरस्कृत करते हैं, उन भगवान को बारंबार नमस्कार है।
शुद्ध बुद्ध पर ब्रह्म परमात्मा श्री कृष्ण को नमस्कार है। प्रणत जनों के क्लेश का नाश करने वाले गोविंद को बारंबार नमस्कार है। जिनकी शस्त्र मूर्तियाँ हैं, जो शस्त्र चरण नेत्र मस्तक, उरु और भुजा धारण करने वाले हैं, जिनके शस्त्रों नाम हैं तथा जो सहस्त्र कोटि युगों को धारण करते हैं, उन सनातन पुरुष भगवान श्री कृष्ण को नमस्कार है। हरे, इस भूतल पर मेरे समान कोई पातकी नहीं है और आपके समान पाप हरि भी दूसरा कोई नहीं। ये जानकर जगन्नाथ देव आपकी जैसी इच्छा हो वैसे ही कृपा मेरे ऊपर कीजिए। श्री नारद जी कहते हैं राजन, मुचुकंद के इस प्रकार स्तुति करने पर साक्षात परम आनंद स्वरूप श्री हरि ने उन्हें निर्गुण भक्त जानकर गंभीर वाणी में कहा। श्री भगवान जी बोले, राज सिंह, तुम धन्य हो तथा निरपेक्ष दिव्य भक्ति भाव से भरी ही तुम्हारी विमल बुद्धि भी धन्य है। तुम आज ही मेरे धाम भद्र का आश्रम में चले जाओ। वहीं तपस्या करके दूसरे जन्म में श्रेष्ठ ब्राह्मण होगे। महाराज, ब्राह्मण श्री से प्रेम लक्षणा भक्ति करके तुम प्रकृति से परे मेरे दिव्य धाम में पहुँच जाओगे, जहाँ से फिर यहाँ लौटना नहीं होता है। इस प्रकार श्री हरि की आज्ञा पाकर पुनः उनकी स्तुति, वंदना और परिक्रमा करके नतमस्तक एवं श्री कृष्ण प्रेम से विहल हुए मुचुकंद उस महादुर्ग से बाहर निकले। द्वापर में छोटी आकृति वाले मनुष्य कई ताड़ ऊँचे राजा मुचुकंद को देखकर मार्ग में भयभीत होकर इधर उधर भागने लगते थे। मत डरो मत डरो, इस प्रकार अभेदान देते हुए मुचुकंदर उत्तर दिशा को चले गए। इस तरह उन बुद्धिमान मुचुकंद को वरदान देकर भगवान पुनः मलेच्छों से घिरी हुई मथुरा में आए और सारी मलेच्छ सेना का संहार करके बलपूर्वक उनका धन छीन लिया। तदंतर राजा जरासंध ने पुनः युद्ध करने का विचार मन में लेकर मुहूर्त बताने वाले मागध ब्राह्मणों को बुलवाया और कहा, यदि मैं वसुदेव को जीत कर लौटूँगा तो तुम्हारे अधीन रहकर सदा तुम लोगों की पूजा करूँगा। तब तक हे ब्राह्मणों, तुम लोग मेरे कारागार में ठहरो। यदि मैं पराजित हुआ तो तुम सबको मार डालूँगा, इसमें संशय नहीं है। ब्राह्मणों से यह कहकर महाबली राजा जरासंध तेईस अक्षौहिणी सेना हाथ लेकर शीघ्र मथुरा में फिर आ गया।
मागध ब्राह्मणों की बात सत्य करने के लिए भगवान जी ने अपनी टेक छोड़ दी और मनुष्य किसी चेष्टा को अपनाकर अपने नगर से भयभीत की भांति परम देव बलराम और श्री कृष्ण पैदल ही बड़ी ज़ोर से भागे। उन्हें भागते देखकर मगधराज अट्टहास करने लगा। वह ब्राह्मणों के वचनों का अनुस्मरण करके रथ सेना के साथ उनका पीछा करने लगा। वे दोनों भाई श्री हरि दक्षिण दिशा की ओर जाते हुए प्रवर्षण गिरी पर पहुँच गए। उन दोनों को उस पर्वत पर ही छिपे जान जरासंध ने लकड़ी जलाकर वहाँ के जंगल में आग लगा दी। प्रवर्षण गिरी के समस्त वन के भस्मीभूत हो जाने पर उस जलते हुए पर्वत के ग्यारह योजन ऊँचे शिखर से कूदकर वे दोनों देवेश्वर शत्रुओं से अलक्षित रहकर द्वारका में जा पहुँचे। महाबली वीर मगधराज उन दोनों को दग्ध हुआ जान अपनी विजय के नगाड़े बजवाता हुआ मगध देश को लौट गया। नरेश्वर उसकी बड़ी भक्ति से ब्राह्मणों का पूजन किया और कहा, ब्राह्मण जिसका सहायक है, उसकी पराजय कैसे हो सकती है?